देखिए, हम सबके दिमाग में एक प्रश्न बनता है कि सरकार नोटबंदी आखिर करती क्यों है? क्यों इस बार इन 2000 के नोटों को बंद किया गया है और पिछली बार पुराने 1000 और 500 के नोटों को क्यों बंद किया गया था? गवर्नमेंट ऐसा करती क्यों है? तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि नोटबंदी को हम डीमोनेटाइजेशन कहते हैं और नोटबंदी के दौरान पुरानी जो मुद्रा है उसको बंद कर दिया जाता है। सरकार ऐसा क्यों करती है? एक्चुअली देखिए, सरकार जो ब्लैक मनी है, काला धन, ठीक है, काला धन को खत्म करने के लिए सरकार ऐसा कदम उठाती है, ब्लैक मनी। अब ब्लैक मनी होता क्या है? तो देखिए, जब कोई भी व्यक्ति जिस आ, कोई व्यक्ति एक फिक्स इनकम करता है, मान लीजिए मैं हूँ और मैं एक साल में 20 लाख रुपए कमाता हूँ, एक साल में 20 लाख रुपए। अब भारत सरकार ने डिक्लेयर कर रखा है कि कोई भी व्यक्ति जो कम से कम ढाई लाख रुपए कमाता है उसे देना पड़ेगा इनकम टैक्स। ढाई लाख रुपए की इनकम से स्टार्ट हो जाता है क्या? इनकम टैक्स स्टार्ट हो जाता है। मतलब अगर आप कम से कम एक साल में ढाई लाख रुपए कमाते हैं तो आपको अपने पैसे का लगभग पांच परसेंट हिस्सा सरकार को इनकम टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। और मैं तो इससे ज्यादा कमाता हूं, तो जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाती है वैसे वैसे इनकम टैक्स की दर बढ़ती जाती है। खैर, हमें इनकम टैक्स लॉट नहीं जानना है, हमें जानना है ये नोटबंदी गवर्नमेंट क्यों करती है। तो अब देखिए, अगर कोई व्यक्ति सरकार को टैक्स नहीं देता है अपनी इनकम पर, मैंने 20 लाख रुपए कमाए और मैंने सरकार को दिखाए नहीं, मैंने अकाउंट से कहीं पर पैसा ट्रांसफर नहीं किया और गवर्नमेंट को टैक्स नहीं दिया, सरकार को अगर पता चल गया तो सरकार मेरा जो पैसा है वो मेरा पैसा ब्लैक मनी कहलाएगा और सरकार इस पैसे को जब्त कर सकती है, मुझसे इनकम का सोर्स पूछ सकती है। समझ में आ रहा है आपके? तो ब्लैक मनी क्या होता है? ऐसा पैसा, ऐसा धन जिस पर टैक्स नहीं दिया गया है, जिस पर कर नहीं दिया गया है। अगर आपने अपनी इनकम पर टैक्स नहीं दिया है तो आपका पैसा काला धन कहलाएगा। अब यहां पर सरकार नोटबंदी क्यों करती है? तो लोग क्या करते हैं कि अगर किसी ने टैक्स नहीं दिया है तो अपने पैसे को वो जमा करके रखते हैं, बैंक में नहीं जमा करेंगे, अपने घर पर जमा करके रखेंगे, कहीं और छिपा देंगे, कहीं प्लॉट खरीद लेंगे, तो पैसे को वो जमा करके रखते हैं। और जितने बड़े आकार का नोट होता है, जैसे 2000 का नोट है, तो 2000 का नोट जो है इसको अब एक छोटी सी गड्डी में 2 लाख रुपए हो गए। पहले जहां 1000 और 500 के नोट चलते थे तो वहां पर उतना ही पैसा स्टोर करने के लिए, 2 लाख रुपए स्टोर करने के लिए 4 गड्डी लगती थी 500 के नोट की, 2000 के नोट की मात्र एक गड्डी। अब आप अपनी जेब में 4 लाख रुपए डाल के ले जा रहे हैं, 2 लाख इधर, 2 लाख इधर, किसी को पता भी नहीं चलेगा।
तो इस तरह से जितना ज़्यादा बड़ा नोट होता है ना, उतना ही ज़्यादा काला धन को स्टोर करना आसान होता है। और अगर सरकार नोटों को बदल देती है तो जिन लोगों ने काला धन स्टोर कर रखा है, वो बैंक में जाके, भाई पैसा कहाँ से बदला जाता है? बैंक से। और बैंक में जब वो लोग जाएँगे तो उनको दिखाना पड़ेगा कि ये पैसा उनके पास कहाँ से आया है। इस वजह से उनका जो काला धन है वो समाप्त हो जाता है। तो सरकार का जो प्राइमरी उद्देश्य होता है, काले धन को समाप्त करना होता है नोटबंदी का। 2000 के नोटों की अगर बात करें तो 2000 के नोटों के साथ बड़ा बुरा हुआ है भाई। ये 2016 में स्टार्ट किए गए थे 2000 के नोट, और अब इनको आरबीआई ने बंद करने का ऐलान किया है। आप जाके बैंक में जाके वापस कर सकते हैं, ठीक है। देखिए 2000 के नोट मात्र 10 परसेंट चलन में रह गए हैं। जनता के पास लेन देन के रूप में सिर्फ़ 10 प्रतिशत नोट रह गए हैं, बाकी 90 प्रतिशत दो के नोट कहाँ हैं, किसके पास हैं, कहाँ पर जमा हैं, किसी को नहीं पता है। तो मात्र 10 परसेंट नोट चलन में रह गए हैं, बाकी ये नोट चलन में ही नहीं है। अब भैया सरकार तो यही मानेगी, गवर्नमेंट तो यही मानेगी, आरबीआई तो यही मानेगी ना कि ये पैसा ब्लैक मनी के रूप में स्टोर हो चुका है, और 2000 के नोट के रूप में पैसे को ब्लैक मनी को स्टोर करना और आसान है। आराम से घर में कहीं छिपा के रख दो, दो दो लाख की गड्डियाँ, ठीक है। पहले एक एक लाख की और पचास पचास हजार की गड्डियाँ हुआ करती थी, पांच सौ के नोट की पचास हजार की गड्डी बनती है। और तो इस तरह से आपके समझ में आ रहा है। तो ये जो पैसा है ये इसको स्टोर करना आसान है। तो अब मात्र 10 परसेंट नोट आपको मार्केट में 2000 का नोट आसानी से दिखाई नहीं देता होगा, बहुत कम लोग हैं जो 2000 का नोट देते होंगे, महीनों में एक आध बार दिख जाता है, वरना बाजार में दिखता ही नहीं 2000 का नोट। तो सरकार ने इसको, आरबीआई ने इसको वापस लेने का ऐलान किया है यहाँ पर। अब ये नोट देखिए, देखना सरकार को कितना यहाँ नुकसान होने वाला है। ये जो 2000 का नोट है ना, इस एक नोट को छपने में, 2000 के एक नोट को छपने में चार रुपए, चार रुपए बीस पैसे का खर्चा आ रहा था। चार रुपए का, चार रुपए बीस पैसे, तो लगभग साढ़े चार रुपए का खर्चा आ रहा था एक नोट को, और लाखों करोड़ों नोट छा, छापे गए हैं। तो ये सरकार को उसका चार, चार का मल्टीप्लाई करके इतना घाटा होने वाला है इन नोटों को बंद करने से। और ये सरकार को घाटा नहीं होने वाला है, घाटा मुझे और आपको, हम सबको होने वाला है, क्योंकि जितना भी पैसा छपता है, सरकार जो भी काम करती है, वो पैसा फाइनली तो जनता से ही लिया जाता है। हमारा और आपका पैसा होता है, जनता का पैसा होता है, जनता की मेहनत का पैसा होता है। तो सरकार नोटबंदी या डीमोनेटाइजेशन क्यों करती है, इसका प्राइमरी उद्देश्य होता है काले धन को समाप्त करना। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।